Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो गाइस मेरा नाम है किरण चौहान और दोस्तों यहाँ हम कर रहे हैं ghatna chakra 2021। तो इसमें चल रहा है हमारा भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन और आज हम करेंगे चैप्टर नंबर एट जो कि है गाइस उद्देशिका यानी कि Preamble, जो कि आपके संविधान में स्टार्टिंग में होता है, जो भी आपके भारतीय संविधान है उसके स्टार्टिंग में। चलिए गाइस एक बार हम लोग क्या करते हैं ना, जो सिलेबस है उसको देख लेते हैं, then बात करते हैं आगे। चलिए तो यहाँ पे इसे ले आते हैं बीच में गाइस, और यहाँ पे देखिए ये रहा आपका सिलेबस। जो आज हम करेंगे चैप्टर वो है चैप्टर नंबर एट जो कि है उद्देशिका। फिर गाइस उसके अलावा भी आप सारे एक बार चैप्टर देख सकते हैं, इससे हमें बस ये अंदाज़ा रहता है कि हम कहाँ तक हमारी जर्नी जर्नी जो है पहुँच चुकी है और कहाँ हमें जाना है, यानी कि हमारी डेस्टिनेशन। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करिए और मेरा पढ़ाना अच्छा लगे गाइस तो कमेंट करिए, बताइए, बता दिया करिए कि कैसा लगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो गाइस चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना जो चैप्टर है। थोड़ा बड़ा था है लेकिन इतना बड़ा भी नहीं है, जल्दी हो जाएगा ख़त्म। तो गाइस देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में तेरह दिसंबर थर्टीन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को उद्देश्य उद्देश्य प्रस्ताव जो है प्रस्तुत किया गया। तो वैसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक डेट है जो आपको पता होनी चाहिए और किसने इसे प्रस्तुत किया आपको ये भी पता होना चाहिए, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था तेरह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को। अब लिखा है कि बाईस जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन, गाइस ये थोड़ा हिंदी इंग्लिश वाला हो जाता है, बाईस नाइनटीन फोर्टी सेवन ऐसे, तो थोड़ा सा आ, तो यहाँ पे लिखा है बाईस जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन का उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। ओके, तो गाइस ये बताइए सबसे पहले तो संविधान पर सबसे अंत में जो हस्ताक्षर होते हैं वो बहुत दिनों की बात है, बहुत दिन बाद की बात है। तो ये होता है कुछ यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, यानी कि उन्नीस सौ पचास, यहाँ बात करें नाइनटीन फोर्टी सेवन की, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है, अभी हम उद्देशिका की बात कर रहे हैं, यहाँ पे उन्होंने प्रस्तुत किया था जवाहरलाल नेहरू ने। फिर बाईस जनवरी nineteen twenty twenty second जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन को उद्देशिका प्रस्ताव को क्या है संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। तो वैसे ये याद रखिएगा ये डेट जब उसे अंगीकृत किया गया है, ठीक है, यानी कि देखिए दिसंबर के बाद जनवरी आ गया, ये वो वाला है, मतलब दो ही महीने में आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा है उद्देश्य प्रस्ताव को ही परिवर्तित करके जो है संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका बनाई गई, ठीक है, उसी को चेंज कर दिया। बयालीसवां संविधान संशोधन आता है, कब आता है, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में आता है गाइस, और किसकी सरकार थी, इंदिरा गांधी की सरकार थी। तो इनके द्वारा क्या है, जो उद्देशिका है यानी कि जो हमारे Preamble प्रस्तावना है उसमें क्या होता है, तीन वर्ड्स जोड़े जाते हैं। कौन कौन से हैं गाइस, एक तो हो गया आपका समाजवादी, एक हो गया पंथ निरपेक्ष और एक हो गया अखंडता। ये तीनों वर्ड्स जो है आपके कहाँ जोड़े गए, कब जोड़े गए हैं संविधान में, बयालीसवां संविधान संशोधन होता है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स होता है तब, ठीक है। चलिए ये तीन वर्ड्स याद रखिएगा, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। चलिए भारतीय संविधान की उद्देशिका ने भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य के रूप में घोषित किया है। तो गाइस जब आप पढ़ते हैं ना संविधान की प्रस्तावना तो उसमें आपको इसी तरह से मिलेगा। क्या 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 है गाइस, प्रभु, प्रभुत्व संपन्न, ठीक है, हम जो है मतलब देश जो है हमारा वो प्रभुत्व संपन्न है, समाजवादी है, पंथ निरपेक्ष पंथ निरपेक्ष है, किसी एक धर्म का मतलब नहीं है कि कोई एक धर्म से रिलेटेड हो सभी। फिर लोकतांत्रिक है गाइस, यहाँ पे जो आपका जो आपकी सरकार है, जो आपका नेता है वो आपके द्वारा चुन के गया हुआ है। और गणराज्य है गाइस ये, लाइक जैसे ब्रिटेन की अगर हम बात करें तो वहाँ राजा होता है। तो गाइस यहाँ भारत का जो प्रमुख होता है यानी कि राष्ट्रपति, वो क्या है, चुन के जाते हैं, मतलब कोई भी हो सकता है। ऐसा नहीं है जैसे ब्रिटेन में होता है राजा, फिर उन्हीं का उत्तराधिकारी फिर राजा बनता है, मतलब उन्हीं का बेटा राजा बनता है, ऐसे यहाँ पे कहाँ पे है ये, ऐसा ब्रिटेन में है। लेकिन हम यहाँ राष्ट्रपति की बात करते हैं अपनी, तो यहाँ पे क्या है कि चुन के जाता है, आप भी बन सकते हैं, हम भी बन सकते हैं, बस। तो इसीलिए कहा गया गणराज्य है, ठीक है। अब लिखा है संविधान की उद्देशिका अपने नागरिकों को तीन प्रकार का न्याय। देखिए गाइस ये ये ना नंबर्स याद रखिएगा एक तो, ठीक है, एक तो आपने ये याद रख लिया। तो इस वाले में हमने कहा कि समाजवादी और पंथ निरपेक्ष, ये दोनों कब जोड़े गए वर्ड आपके, बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़े गए। देखिए यहाँ पे कौन कौन से वर्ड थे, समाजवादी और पंथ निरपेक्ष, इसकी हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल ये दोनों आपकी पहली लाइन में आए थे तो हमने बता दिया कि ये दोनों वर्ड्स जो है आपके बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में जोड़े गए थे। आगे बढ़ते अब इसने कहा जो न्याय, न्याय की बात कही गई है ना, तो न्याय तीन प्रकार के, कौन कौन सा न्याय, सामाजिक न्याय होना चाहिए, आर्थिक न्याय हो और राजनीतिक न्याय हो। तो ये इन तीन न्याय की बात करी गई। यानी कि पूछा जाए, ये भी पूछा, क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कितने प्रकार के न्याय की बात करी गई है हमारी प्रस्तावना में, तो आपको कितने प्रकार, यानी कि तीन प्रकार के, ठीक है। फिर लिखा है उद्देश्य का संविधान के विधिक निर्वचन में सहायक है, ठीक है। फिर लिखा है सर अल्लादी कृष्ण कृष्णा कृष्णा स्वामी अय्यर के अनुसार उद्देशिका हमारे सपनों और विचारों का क्या है, प्रतिनिधि करती है, प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। चलिए इसमें कोई समझाने जैसा नहीं है। अब के मुंशी क्या कहते हैं, उद्देशिका हमारे प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्र लोकतंत्रात्मक गणराज्य की जन्म कुंडली। अब देखिए के एम मुंशी ने कहा था ना जब, तो हमारे जो संविधान में प्रस्तावना थी ना, तो गाइस देखिए इन्होंने कहा कि लोकतंत्रात्मक प्रभुत्व संपन्न और गणराज्य, प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक और गणराज्य, तो जब उन्होंने कहा था तब ये दोनों वर्ड्स नहीं ऐड हुए थे गाइस, तो वही तीन वर्ड्स इन्होंने यहाँ पे बोल दिया। फिर लिखा है प्रस्तावना जो है यानी कि उद्देशिका को संविधान का भाग केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य कब होता है आपका गाइस, 1973 में आ, आ, मतलब स्वीकार किया गया। मतलब ये है कि जब हमारी संविधान बनता है ना, तो ये बात हुई कि जो ये प्रस्तावना है संविधान में, वो क्या संविधान का भाग है, हाँ या ना? इस पे हमेशा क्या है, मतभेद रहा है। तो गाइस एक केस आता है 1973 में आता है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है कि भैया जो प्रस्तावना है वो संविधान का ही भाग है, ठीक है। एक्चुअल ये इसलिए आ जाता है ना क्योंकि गाइस हम संविधान का संशोधन कर सकते हैं, तो क्या हम प्रस्तावना में संशोधन कर सकते हैं? तो देखिए 1973 में आ गया कि भैया हाँ संविधान का भाग है, हाँ ठीक है आप कर सकते हैं, थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा। जैसे अभी 1976 का हमने देख लिया बयालीसवां संविधान संशोधन, यहाँ पे प्रस्तावना में तीन वर्ड्स को ऐड कर दिया गया, यानी यहाँ पे संशोधन हो गया, ठीक है। उससे पहले इसको जो है मतलब मतभेद था कि ये होना चाहिए, मतलब मतभेद क्या था, अभी यही क्वेश्चन चल रहा था कि ये जो है आपका संविधान का भाग होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इस वाले केस के बाद हो गया कि भैया हाँ है। फिर इसने लिखा है इससे पहले क्या होता है आपका बेरुवादी वाद होता है, मतलब बेरुवादी केस होता है, कब होता है, 1960 में होता है। तो इसमें लिखा है कि उद्देशिका को संविधान का अंग नहीं माना गया, मतलब यहाँ पे दो केस लिख दिए। तो जो 1960 वाला केस था ना बेरुवादी, उसमें कह दिया नहीं भैया ये संविधान का भाग नहीं है, एक। दूसरा जब ये केशवानंद भारती हो गया उन्होंने कहा ठीक है है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 1994। तो वैसे ये दो तीन ही केस हैं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। आ, मतलब पूरे पॉलिटी में आपको गिन के यहीं पे ना तीन चार केस, बस चार ज़्यादा से ज़्यादा होंगे या पांच होंगे जिसको आपको याद रखना है, ठीक है। अब आप कहोगे यार इतनी बड़ी बुक है कैसे याद रखें कि बहुत सारे हो सकते हैं आगे भी, तो मैं आज यही बता दूं कि इससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा केस है नहीं, ये तीन चार केस तो आपको बिल्कुल याद रखने हैं। एक दिन एक पेपर पे लिख लीजिएगा, यही चार पाँच केस हैं, उसके अलावा तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, कौन सा, 1994। बाद में उच्चतम न्यायालय ने ये अवधारणा पुनः स्पष्ट की कि उद्देशिका संविधान का भाग है। तो बस यहाँ पे हो गया 96 जो है 1960 वाले में बोला भैया नहीं है, ठीक है। फिर अच्छा एक रह गया गाइस यहाँ पे ये वाला आ, गोलकनाथ, देखिए चारों केस एक बार हम एक साथ देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले 96 1960 वाला है, यानी कि बेरुवादी, इन्होंने कहा नहीं है, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने कहा नहीं है। अब 70 फिर आता है 67, ठीक है, 60 के बाद 67 आ गया, 1967। तो यहाँ पे है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य हो गया। तो गाइस इन्होंने कहा कि उद्देशिका संविधान की मूल आत्मा है, क्या है, मूल आत्मा है, मतलब भाग है, ठीक है। अब इसने कहा कि अब आ गया है 1973 केशवानंद भारती, तो इस इसने इन्होंने कहा भैया हाँ है, भाग है, ठीक है। फिर वहीं पे आ गया एक 1994 में आपका मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, तो इन्होंने कहा हाँ भैया ये जो है आपका संविधान का ही भाग है। तो गाइस ये चार केस बिल्कुल याद रख लीजिए, ठीक है। बहुत सारे केसेस नहीं है पॉलिटी में, हम कहें यार इस पर भी केस, उस पर भी केस, उस पर भी केस, ऐसा नहीं है। जिसने पढ़ा होगा आगे तक, जिसने मतलब पूरी कंप्लीट करी होगी उसको तो पता होगा कि इतना नहीं है, लेकिन जो नया है उसको मैं आज बता दूं कि आपको बहुत ज़्यादा याद नहीं करना है, ये फिलहाल याद रखिए इतने, ठीक है। आगे होंगे दो चार और, इससे ज़्यादा तो नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, फिर लिखा है पंथ निरपेक्षता संविधान का मूल लक्षण है। चलिए पंथ निरपेक्ष, निरपेक्षता जो है आपकी गाइस कब ऐड होती है हमारी, फोर्टी सेकेंड बार संविधान संशोधन आता है गाइस नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में आता है, तब ऐड हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उद्देशिका, उद्देशिका की जो प्रकृति है वो न्यायोचित नहीं है, या इसका क्या मतलब है? तो उद्देशिका की प्रकृति न्यायोचित नहीं, चलिए आगे देखते हैं। प्रस्तावना में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की क्या है स्वतंत्रता की बात की गई। अच्छा चलिए इसमें नया आ गया ना, तो न्यायोचित नहीं है मतलब आप उद्देशिका को लेकर न्यायालय में कुछ ऐसा नहीं कह सकते, मतलब कि गाइस तो यहाँ पे अब देखिए यहाँ दूसरी क्या लाइन कही गई है। एक तो हमने न्याय की बात कर ली जिसमें तीन प्रकार के न्याय थे, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, ठीक है, ये याद रखिएगा तीन। अब लिखिए स्वतंत्रता की अगर बात करें तो गाइस आपके पास कितने प्रकार की स्वतंत्रता है, आपके पास पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात उद्देशिका में कही गई है। तो विचारों की स्वतंत्रता हो गई, अभिव्यक्ति यानी कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो गया, फिर विश्वास की स्वतंत्रता हो गई, जो भी आपका विश्वास है आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, जहाँ जैसा आप विश्वास करते हैं स्वतंत्र है, ठीक है। धर्म की स्वतंत्रता हो गई आपकी, उपासना की स्वतंत्रता हो गई, ये पांच तरीके की आपकी स्वतंत्रता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। फिर इसमें लिखा है प्रतिष्ठा और अवसर की समता उल्लिखित है। तो यहाँ पे गई समता की अगर बात करें तो प्रतिष्ठा और अवसर की, यानी कि तीन तरीके के न्याय, पांच प्रकार की स्वतंत्रता। समता की बात करें तो दो प्रकार की समता, राइट, कौन कौन सी, प्रतिष्ठा और अवसर। अब लिखा है गाइस नेक्स्ट है आपका प्रस्तावना की को क्या संविधान की आत्मा कहा जाता है, मतलब प्रस्तावना क्या है, आत्मा है, बिना आत्मा के खत्म, कुछ नहीं। मतलब इनने का प्रस्तावना इतनी इंपॉर्टेंट है, बिना प्रस्तावना के आपका संविधान कुछ नहीं है, मरने के बराबर होता है गाइस अगर हमारे अंदर से आत्मा निकल जाए तो मतलब शरीर खत्म। लिखा है बी आर अंबेडकर ने संविधान संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा और हृदय माना है। गाइस ये क्या है, संवैधानिक उपचारों की जो अधिकार है उसको क्या बोला है, आत्मा और हृदय कहा है संविधान का। के एम मुंशी ने उद्देशिका को क्या बोला है, राजनीतिक जन्म पत्री कहा है। ओके, सुभाष कश्यप ने कहा है कि संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा है, वही बात, प्रस्तावना आधारशिला, प्रस्तावना आधारशिला है तो संविधान उस पर खड़ी अट्टालिका है। बी आर अंबेडकर ने जो है संविधान को एक क्या है, पवित्र दस्तावेज कहा है। तो कैसे से एक बार पढ़ लीजिएगा, तो हालांकि बहुत ज़्यादा तो ये नहीं पूछा जाता। चलिए क्वेश्चन हमारे पास इतने सारे हैं कि क्या क्या पूछे। चलिए गाइस I hope आप लोग को इतना समझ में आ गया होगा। आपको याद क्या क्या रखना है, तीन न्याय, पांच स्वतंत्रता, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समता की बात कही गई है। उसके बाद तो कुछ खास नहीं है इसमें, ठीक है गाइस, बस इतना ही है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर और उसके बाद हमारी वीडियो हो जाएगी खत्म।
देखिए यहाँ लिखा है हम भारत के लोग, ये प्रस्तावना बोली गई है, राइट। तो इसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, तो ये वाला और ये वाला बयालीसवां संविधान संशोधन से है, तो बनाने के लिए उसके समस्त <clears throat> नागरिकों को न्याय की बात हो रही है गाइस, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। फिर अब बात करेंगे हमारी स्वतंत्रता की, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, समता की बात करेंगे, प्रतिष्ठा और अवसर की समता जो है प्रदान कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता। ये लाइन भी याद रखिए, व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। तो गाइस एक ये वर्ड भी आपका बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज, तो गाइस आज ये है आपका टाइम पीरियड, बताना है किस दिन, ठीक है, को एक द्वारा मतलब एक साथ इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मार्पित करते हैं। तो गाइस कब जो है ये आपका अंगीकृत हुआ था, हमने कहा था ये जनवरी, ओके गाइस यहाँ पे संविधान की बात है, पूरा का पूरा संविधान, संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित या आत्मार्पित करते हैं। तो गाइस ये संविधान को कहा है, ना कि प्रस्तावना को अंगीकृत करने की बात कही गई है, यानी उद्देशिका की बात यहाँ नहीं कही गई, यहाँ संविधान का आपका अंगीकृत होता है, अधिनियमित होता है, आत्मार्पित होता है। तो गाइस ये हम पहले पढ़ चुके हैं, ये कब हुआ था आपका 26 नवंबर 1949 को, ठीक है। तो यहाँ पे जब ग्यारहवा आपका ग्यारहवीं बैठक होती है, कब होती है, 26 नवंबर 1949 को होती है लास्ट, मतलब ग्यारहवीं के बाद बारहवीं भी होती है गाइस, 24 तारीख को, 24 जनवरी 1950 को होती है। फिलहाल ग्यारहवीं में ये तीन चीज़ें होती हैं। लेकिन ये भारतीय संविधान की उद्देशिका, उसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के रूप में उद्देश्य और आदर्श का उल्लेख किया गया है और इसमें उस तिथि का उल्लेख भी किया गया है जिस दिन जो है भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया, ठीक है। और प्रश्न में एक्स की जगह क्या क्या गाइस ये है आपका आंसर, यानी कि 26 नवंबर 1949 को हम अंगीकृत करते हैं और अधिनियमित करते हैं एंड आत्मार्पित करते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, फटाफट जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। I hope आप लोग को समझ में आ रहा हो, समझ में आ रहा हो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो थोड़ा सा ना अच्छा लगता है गाइस आप लोग के कमेंट आते हैं ना, तो उसके अकॉर्डिंग और भी मन करता है यार। कभी कभी ऐसा होता है कि यार वीडियो लाने का मन नहीं करता, फिर लगता है यार नहीं आप लोग वेट कर रहे होंगे। इसमें लिखा है भारतीय स्वतंत्र, भारतीय गणतंत्र की छब्बीस एक उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था। तो लिखिए, देखिए गाइस हमारे पास दो चीज़ें नहीं थी, ठीक है। प्रभु, प्रभुत्व संपन्न था उस वक्त जब संविधान को फाइनली हमने एक्सेप्ट कर लिया था या हस्ताक्षर कर दिया था। प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य, ये तीन वर्ड थे। फिर बाद में जो समाजवादी और पंथ निरपेक्ष का ये 1976 में ऐड होता है, ठीक है। फिलहाल जब ये इस डेट में क्या क्या था, ये तीन चीज़ें थी, बाकी की दो चीज़ें बाद में आती हैं, राइट। तो बस ये इसमें और कुछ नहीं लिखा है। जो बाकी की दो चीज़ें हैं यानी कि समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और ये अखंडता एंड में, ठीक है। तो ये कब आता है आपका बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 द्वारा जोड़ा गया। भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? तो गाइस किसमें होता है, अभी हम कहानी पढ़ के आए हैं पूरा उद्देशिका यानी कि Preamble में। तो लिखा है संविधान के निर्माताओं की मनः स्थिति को समझने की क्या है, ये कुंजी है और ये संविधान निर्माताओं के सिद्धांत और आदर्शों को प्रदर्शित करता है। संविधान की प्रस्तावना ने देश की नियति को आकार देने में प्रमुख भूमिका निभाई है। तो 13 दिसंबर 1946 को क्या होता है कि संविधान के समक्ष क्या होता है, जवाहरलाल नेहरू प्रस्तावना या उद्देश्य को जो है प्रस्तुत करते हैं और 22 प्रस्तुत करते हैं और इसे मतलब 22 जनवरी 1947 को पारित कर दिया जाता है। ये भी हम पढ़ के आए हैं, ठीक है। इस इसे ही जो है परिवर्तित करके जो आज का है ना, आज हम उसे क्या बोल देते हैं, प्रस्तावना बोल देते हैं। चलिए, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय हैं, कितने प्रकार की स्वतंत्रता है, कितनी प्रकार की समता है और कितनी <clears throat> प्रकार की जो आपकी भ्रातृत्व है, ठीक है गाइस। तो ये देखिए हमारा आंसर है ए, तो ये हो गया वन, ठीक है, यानी कि थ्री फाइव टू वन, देखिए थ्री फाइव टू वन ये हम पढ़ के आ रहे हैं अभी, ठीक है। चलिए इसमें अब क्या एक्सप्लेन करा जाए, तो इसे तो मैंने बहुत बार एक्सप्लेन कर दिया। अब इसमें लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित को सही क्रम में लिखना है। तो गाइस जैसे कि हम जानते हैं सही क्रम क्या है, तो इसमें I think कोई भी सही क्रम नहीं है, इसलिए इसने कोई आंसर नहीं दिया। तो देखिए गाइस जब हमने पढ़ा सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी सेकंड नंबर पे आता है, थर्ड नंबर पे आता है पंथ निरपेक्ष, फोर्थ नंबर पे आता है लोकतंत्रात्मक और गण गणतंत्र। तो ये बिल्कुल लाइन से आप याद कर लीजिएगा, तो ये है, ठीक है। आ, या आप ऐसे प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य, ये है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो गाइस भारत क्या है, भारत क्या है, सार्वभौम, अभी वही जो हमने पढ़ा, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष एक ही बात होती है गाइस, प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक एक ही बात होती है, लोकतंत्रात्मक और यहाँ पे गणतंत्र, ठीक है। तो इसमें और कुछ नहीं है। तो इसमें लिखा है कि पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक शब्द का उल्लेख किया गया है, ना कि आपका धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक, मतलब एक ही बात है, दोनों एक ही बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
निम्न शब्दों का पर विचार कीजिए और बताना है कि आ, सही क्रम बताना है कि पहले कौन सा आता है, फिर उसके बाद क्या लिखा है, फिर उसके बाद क्या लिखा है और उसके बाद क्या लिखा है। तो गाइस सबसे पहले नंबर पे तो ये लिखा है, ठीक है, सार्वभौमिक, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या लिखा है गाइस, समाजवादी लिखा है। तीसरे नंबर पे लिखा है आपका धर्मनिरपेक्ष और फोर्थ नंबर पे लिखा है प्रजातांत्रिक, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा गाइस, क्या हो गया इसका, C A D B, C A D B कहाँ है गाइस, ये रहा सी ए डी बी। तो कितने आसान क्वेश्चन है गाइस, I hope आप लोग को बिल्कुल अब ज़्यादा पढ़ने की जरूरत ना पड़े। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा गाइस। लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो गाइस बयालीसवां संविधान संशोधन होता है 1976 में, अब इससे बार बार नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ पे प्रस्तावना में जोड़ा गया कब, क्या जोड़ा गया गाइस, बयालीसवां संविधान संशोधन होता है उसमें क्या जोड़ा गया, समाजवादी, समाजवाद, पंथनिरपेक्ष और अखंड, राइट, सी आपका जोड़ा गया फिलहाल इसमें। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द यानी कि पंथ निरपेक्ष या धर्म धर्मनिरपेक्ष एक ही बात है, ठीक है। तो ये शब्द जो है कब जोड़ा गया, बयालीसवां संविधान संशोधन, सी है आंसर इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो कौन करता है संविधान की प्रस्तावना कहती है कि भैया जो भारत है ना वो धर्मनिरपेक्ष है या पंथनिरपेक्ष है, और ये वर्ड हमने कब जोड़ा है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में। आगे बढ़ते हैं। लिखा है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं किया गया? तो सबसे पहली बात तो ये डेट है, आ, मतलब ये सन जो है वो है नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स है गाइस, पहली बात, ठीक है। यहाँ पे गलत लिखा है, 1975 लिखा है। बंधुत्व, संप्रभु, समानता, अखंडता। तो इसने कहा कौन सा सम्मिलित नहीं किया गया है गाइस, तो भैया चलिए, तो इसमें लिखा है अखंडता, ओके, इसमें क्या लिखा है गाइस, 1975 में देखिए अखंडता जो है 1976 में आया है और 1975 में ये सारे पहले से ही ऑलरेडी थे, ठीक है। इसमें क्वेश्चन ही अजीब लिख दिया ना। अच्छा कौन से का है गाइस, ये UPPSC मेंस 2006 का है, ठीक है। तो इसने कहा कि ये तीन वर्ड्स जो है आपके बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़े गए। अब लिखा है बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया, क्या क्या जोड़ा गया था, तो समाजवाद, पंथनिरपेक्ष और बस, इससे ज़्यादा है क्या गाइस, वन और थ्री, ये रहा आंसर आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इसमें से कौन सा सही है, ठीक है। तो पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत क्या है, ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतोगत्वा उद्देशिका बना, चलिए सही है बिल्कुल, जो उन्होंने दिया था उद्देश्य वही उद्देशिका बाद में बन गया, ठीक है। इसकी प्रवृत्ति न्यायोचित नहीं है, जस्टिसेबल नहीं है, बिल्कुल सही है। आप इसको लेके तो कोर्ट में नहीं जा सकते, ठीक है गाइस, ये भी सही है। इसका संशोधन नहीं किया जा सकता। यहाँ पे थोड़ा सा है गाइस, अगर ये मूल संविधान का भाग है तो इसमें संशोधन हो सकता है, और संशोधन ही हुआ था जब फोर्टी सिक्स सॉरी बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था तो 1976 में तब संशोधन हुआ है, ऐड किए गए हैं वर्ड्स। फिर लिखा है संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को ये रद्द नहीं कर सकता। ऐसा नहीं है गाइस, अगर जो आपकी प्रस्तावना है ना, यानी कि मूल ढांचा, अगर वो उसका उल्लंघन होता है तो गाइस हम इसमें लिखा है संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को ये रद्द नहीं कर सकता। चलिए इसमें आंसर है वन टू एंड फोर, ठीक है, यानी कि अगर आपका मूलभूत ढांचा है उसमें उसका उल्लंघन होता है अगर संविधान के, तो कैसे उसमें संशोधन किया जा सकता है, मतलब इसको रद्द भी, संशोधन नहीं, रद्द किया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें तीसरा गलत है, वही हमने जो कहा कि इसमें संशोधन ही किया जा सकता है, जबकि एक संशोधन तो हम बार बार पढ़ते हुए आ रहे हैं, बयालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है, तो यानी कि तीसरा गलत है। <clears throat> तो इसमें पढ़ने जैसा क्या है गाइस, तो इसमें यह है कि इसमें लिखा है यद्यपि संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को रद्द नहीं किया नहीं कर सकती। केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय निर्णय के अनुसार, केशवानंद भारती कब होता है, 1973 में होता है, तो सर्वोच्च न्यायालय निर्णय देती है क्या संविधान की उद्देशिका का उपयोग जो है संविधान के अस्पष्ट क्षेत्रों की व्याख्या करने में किया जाता है, किया जा सकता है, ठीक है। और लिखा उद्देशिका में संशोधन संभव है, बयालीसवां संविधान संशोधन जैसे हमने देखा और ये तीन वर्ड उसमें जोड़े गए। उद्देशिका जो है आपका संविधान के स्पष्ट प्रावधानों को रद्द नहीं कर सकती है, इसका उपयोग क्या है भ्रम को दूर करने में किया जाता है, और उद्देशिका का उपयोग क्या है इस निष्कर्ष के समर्थन में किया जाता है कि संविधान के मूल ढांचे में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, इसमें लिखा है संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है। ओके, तो ये लागू नहीं किया जा सकता, ठीक है, मतलब उसमें जो है उस विधिक स्वरूप में ये लागू नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब लिखा है भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था, तो क्या बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था? समाजवादी शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन से जोड़ा गया था, बताइएगा इस। लिखा है छब्बीस नवंबर 1949 को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित है, कौन कौन से? पंथ निरपेक्ष है आपका, ये है और ये है, तीन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं गाइस। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया, तो बयालीसवें संविधान संशोधन। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। क्या सुनिश्चित करना है दोस्तों? न्याय। कौन कौन से? सामाजिक, आर्थिक और एक और होता है राजनीतिक न्याय, ठीक है।
विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अवसर की समानता, व्यक्ति की प्रतिष्ठा, ये सारे ये सारे हमें प्रस्तावना में लिखे हुए हैं गाइस, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे न्याय कौन कौन से है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, और स्वतंत्रता, विचार अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की प्रतिष्ठा और अवसर की समता यानी कि समानता, व्यक्ति की गरिमा, ये सारी चीजें हैं। अब लिखा है गाइस यहाँ पे, भारत एक संप्रभु, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतंत्र लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, बिल्कुल सही है। बयालीसवें संविधान संशोधन में क्या है, संपूर्ण संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य के स्थान पर क्या किया गया, आ, मतलब पर जो है प्रतिस्थापित किया गया। <clears throat> तो गाइस देखिए इसमें लिखा है कि जो आपका ए नहीं ऊपर ही देखते हैं, तो इसने कहा ये जो है, हाँ इसको जो है चेंज कर दिया गया और क्या कर दिया गया, ये कर दिया गया, ठीक है। तो इसने कहा कि ये चीज़ें ना बयालीसवें संविधान संशोधन से प्रतिस्थापित करके ये कर दी गई, तो यानी कि ए और आर दोनों सही है और जो आर ए की सही व्याख्या भी करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, तो इसमें व्याख्या पढ़ने जैसा कुछ भी नहीं। भारत में लौकिक सार्वभौमिक है, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है इसी। तो हम भारत के लोग शब्द से देखिए, आइए इसको पढ़ते हैं। इसमें लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग यानी कि we the people of India शब्द से शुरू होती है, अतः भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है और इसका अर्थ है क्या, जनता सर्वशक्तिमान है और किसी बाह्य सत्ता के अधीन नहीं है। मतलब हम हम आप सर्वशक्तिमान है और हमारे ऊपर किसी और जो सत्ता यानी किसी और देश, किसी विदेशी शक्ति का जो है अधिकार नहीं है। हम स्वतंत्र हैं, हम अपने निर्णय खुद ले सकते हैं, हमें किसकी जरूरत नहीं गाइस कि हम पूछें जाके या वो मना कर सके। लिखा है हम भारत के लोग शब्द का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है, तो कहीं कहाँ किया गया है, ऑब्वियसली प्रस्तावना में। सभी व्यक्ति पूर्णता और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है। तो ये देखिए इसने कहा सभी व्यक्ति क्या है, पूर्णता समान रूप से क्या है, मानव है, ये आपका आता है सार्वभौमिकता का सिद्धांत है। तो सभी व्यक्ति पूर्णता और क्या है, समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जो है आपका सार्वभौमिकतावाद के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी व्यक्तियों को उनके मानव अधिकार समान रूप से बिना किसी विभेद के उपलब्ध होने चाहिए। मतलब कोई ऐसा ना उनके संग भेदभाव ना हो, अगर उनके अधिकार उनको देने हैं तो बिना विभेद मतलब बिना भेदभाव के उनको दिए जाए। भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन जो है धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही जो है भाव व्यक्त करता है। <clears throat> धर्मनिरपेक्ष का क्या मतलब है, ठीक है, भारत में अनेक धर्म है, भारतीय भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, या फिर और देख लेते हैं इस क्या क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि धर्मानुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है या भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं। तो गाइस इसका आंसर है ये, यानी कि धर्मनिरपेक्ष होने का मतलब जैसे कि जैसे हम स्टार्टिंग में पढ़ते थे गाइस, जब आपका विश्व युद्ध हुआ था उससे पहले की बात या बहुत ही पहले की बात करेंगे अगर हम, पुनर्जागरण नहीं आया था तब देखिए गाइस क्या था, देश में जो है धर्म का अच्छा खासा रोल होता था, मतलब राज्य राज्य में जो है धर्म का अच्छा खासा रोल होता था, ठीक है। वही कह, कह रहा है कि यहाँ पे भारत यानी भारत में जो है राज्य का कोई धर्म नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि गाइस हम या तो हम कहें हिंदू राष्ट्र है या हिंदू मुस्लिम राष्ट्र है, ऐसा करके, तो राज्य का कोई भी धर्म नहीं है, ठीक है। धर्मनिरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, ठीक है। भारत के पंथ निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष राज्य होने का सही भाव यह है कि भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, सभी धर्मों को राज्य द्वारा समान जो है प्रश्न अपेक्षित है, ठीक है। मतलब किसी एक के लिए आप कुछ नहीं कर सकते, करना है सबके लिए करो, एक बराबर करो। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान में उद्देशिका में नहीं है? तो समाजवादी है, पंथनिरपेक्ष है, प्रभु सम, प्र, प्रभुत्ता संपन्न है, लोक कल्याण नहीं है गाइस। जैसे कि आपने अब तो रट गई होगी I think जो आपकी ये है Preamble आपको लिखा है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? <clears throat> पांच तरह की स्वतंत्रता थी, इसमें लिखा है गाइस देखिए, तो इसमें आंसर है ये रहा, आर्थिक स्वतंत्रता नहीं के बारे में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बाकी हम इसमें अब क्या पढ़े, वही स्वतंत्रता लिख दी है और न्याय लिख दिए और जो भी था लिखा है। निम्नलिखित में से कौन जो है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय नहीं है गाइस। देखिए आर्थिक आप हर जगह देखिएगा ना, आर्थिक रिलेटेड नहीं है। जब गाइस हम एक और बात करते हैं, जब आपको जो है ना आरक्षण दिया गया था वो भी आपका शैक्षणिक आधार पे <clears throat> सामाजिक और शैक्षणिक आधार पे आरक्षण मिलता था, अल्पसंख्यक वर्ग को या जो भी है आपका पिछड़े वर्ग, दुर्लभ वर्ग, वर्गों को। आर्थिक कभी आर्थिक आधार पे नहीं दिया जाता। तो आप ये मान लीजिएगा ना हर जगह जहाँ आर्थिक आ जाए ना, अब आर्थिक आधार पे गाइस अब देखिए आरक्षण दे दिया गया टेन परसेंट, जिसमें आपके जनरल कैटेगरी भी आ रही है, ठीक है। पहले S C S T O B C को मिला था, जनरल कैटेगरी को कैटेगरी को किस आधार पे दिया गया, आर्थिक आधार पर। उससे पहले आर्थिक आधार पर कुछ भी नहीं मिल रहा था गाइस, ठीक है। तो आपको ये आर्थिक हर जगह हटा देना है, ठीक है। अभी जो आर्थिक आधार पे आपको आरक्षण मिल रहा है टेन परसेंट जो है आपका जनरल भी उसमें है, सभी हैं, ठीक है। जिसकी जो सैलरी है मतलब पारिवारिक आय है एनुअली आठ लाख से कम है तो आपको आरक्षण मिल रहा है, ठीक है। तो ये पहली बार आया आर्थिक आधार पे कुछ, तो आर्थिक याद रखिएगा और उसको हटाइएगा। लिखा है संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा सही है? समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है आपका 1950 में लागू संविधान का अंग नहीं था, तो ये तो सही है, नहीं था, क्योंकि ये तो बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया है। अब लिखा है उक्त शब्द <clears throat> 1977 के संशोधन द्वारा जोड़े गए, नहीं गई ये 1976 के संशोधन, मतलब आंसर तो आपको पता चल गया ए है, ठीक है। तो ये 1976 के जो है उससे संशोधन के बाद जोड़े गए। ओके सॉरी दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है उक्त शब्द 1985 के संशोधन द्वारा जोड़े गए, नहीं गाइस ये भी गलत है। 1976 उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग नहीं है, अभी तो फिलहाल है गाइस, तो ये भी गलत हो गया। तो इसका आंसर आपको पता है, ए था आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लिखा है भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है, तो उद्देशिका, Preamble, प्रस्तावना, यही है गाइस। चलिए तो इसको यही आंसर गाइस, इसमें क्या पढ़ना, एक बार आप इसे पढ़ लीजिएगा कि किसने क्या कहा। निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणराज्य की जन्म कुंडली कहा है, किसने कहा है? तो ये कहा है आपका के एम मुंशी ने। तो ये आया देखिएगा इस CHHATTISGARH PCS में आया है, ठीक है। इससे पहला वाला आपका तो बहुत में आया है, तो वैसे आपको पता ही है उद्देश्य का आंसर। चलिए <clears throat> तो के एम मुंशी ने ऐसा कहा, ठीक है। अब लिखा है संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा, तो गाइस किसने कहा था? पंडित सॉरी ये अंबेडकर, बी आर अंबेडकर ने कहा था, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त 1947 को संविधान सभा में अंबेडकर साहब ने कहा कि अध्यक्षता में जो है सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया गया, ठीक है। अब लिखा है, बाकी तो इन्होंने कहा था और कुछ नहीं। तो लिखा है किस बात के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं, किस वाले में कहा था गाइस? फेरूवादी जो हुआ था ना 1960 में, 1960 में बेरूवादी केस आया था, तो उसमें कहा था सर्वोच्च न्यायालय ने भैया जो ये प्रस्तावना है ये संविधान का हिस्सा नहीं है, लेकिन बाद के केसेस आए उसमें सब में हाँ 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 कह दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें हाँ देखिए फिर उसके बाद seventeen ninety three, nineteen seventy three आता है, तो इसमें कह देते हैं हाँ भैया केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य जो आता है उसमें कह देते हैं हाँ भैया उद्देशिका जो है ना संविधान का ही हिस्सा है। आगे बढ़ते हैं, तो इसमें संशोधन किया जाता है, जैसे हम संविधान में संशोधन कर सकते हैं वैसे आपको प्रस्तावना में भी संशोधन करने का अधिकार है, आपको नहीं संसद को। लिखा है निम्नलिखित में से किस बात में उच्चतम न्यायालय ने धारण धारणा प्रस्तुत की उद्देशिका संविधान का भाग है, तो भैया देख लेते हैं। तो इसमें मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया इसमें भी हुआ था, तो वैसे यहाँ पे देखते हैं। चलिए इसमें लिखा है प्रश्न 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 का बाद में जो है बम्बई बनाम, देखिए तो गाइस एक तो है केशवानंद भारती में आया था, तो यहाँ पे तो ऑप्शन में वो है ही नहीं, मुंबई बनाम में भी है तो यहाँ पे है, ठीक है। तो इसमें लिखा है इसमें मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि उद्देशिका संविधान का भाग है। पंथ निरपेक्षता जो है संविधान का मूल लक्षण है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य कब 1973, ठीक है, के मामले में भी बहुमत से यही कहा गया कि जो उद्देशिका है वो आपका संविधान का भाग है। निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया है? तो गाइस किसमें किया? केशवानंद भारती तो गाइस इसमें कहा, ठीक है, और इस वाले में तो मना ही कर दिया था कि भैया नहीं, भाग नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे क्या लिखा है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 का ये केस है गाइस। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जो आपका प्रस्तावना को भारतीय संविधान के मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया गया। सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा हमारे संविधान की प्रस्तावना जो है, हमारे संविधान का प्रस्ताव जो उद्देशिका में वर्णित बुनियादी तत्वों पर खड़ा है, यदि इसमें से किसी भी तत्व को हटा दिया जाए तो सारा ढांचा ही ढह जाएगा। कोई भी एक चीज हटा दे तो सारा ढांचा ढह जाएगा। संविधान वही नहीं, संविधान वैसा मतलब जैसा है वैसा नहीं रह जाएगा और अर्थात अपना व्यक्तित्व या पहचान खो देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे क्या है दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों और उद्देश्यों का जो है आ, की रूपरेखा दी गई है उसकी व्याख्या की गई है। मूल अधिकारों के अध्ययन में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अध्ययन में, मूल अधिकारों, राज्य के नीचे नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्यों के अध्ययन में, या संविधान के पाठ में कहीं नहीं। तो गाइस इसका आंसर देखिए, जो भी चीज़ हमें प्रस्तावना में है वो आपको मूल अधिकार में मिलेंगी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में और मौलिक कर्तव्य तीनों में मिलेगी, ठीक है। तो आंसर है सी। अब देखिए, अब मूल कर्तव्य क्या है, यानी कि फंडामेंटल राइट्स क्या है, ये हम आगे पढ़ेंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्व क्या है, ये भी हम आगे पढ़ेंगे। मौलिक कर्तव्य भी, ये पूरे एक चैप्टर है जैसा हम आगे पढ़ेंगे। तो देखिए इसमें लिखा है भारत, कितना बड़ा है व्याख्या गाइस। तो यहाँ लिखा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान की उद्देशिका को क्या करती है, प्रतिबिंबित करती है, ठीक है, उद्देश्य को, सॉरी। प्रस्तावना क्या बताती है कि यार संविधान का आखिर उद्देश्य क्या है, मतलब आप प्रस्तावना पढ़ के समझ सकते हैं कि संविधान में क्या लिखा है, ठीक है। तो बस उसकी, उसका शॉर्ट रूप है प्रस्तावना, बहुत छोटे उसमें कुछ ही लाइंस में आपने पूरा संविधान जो है लिख दिया है। ठीक है, संविधान का मुख्य उद्देश्य क्या है, भारतीय जनता को सामाजिक, आर्थिक, वही तीन न्याय, तीन प्रकार के न्याय देना, और ये पांच प्रकार की स्वतंत्रता देना, दो प्रकार की समता समानता देना, ठीक है, यही बार बार वही चीज़। तो इसमें व्यक्ति का उत्कर्ष कहीं संपूर्ण राष्ट्र के उत्कर्ष में बंधा ना, सॉरी बाधक ना बन जाए, इसलिए संविधान में बंधुत्व की भावना पर भी बल दिया गया है, आप हम भाई भाई ऐसा। तो इस प्रकार प्रस्तावना में जिन आदर्शों उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उसकी व्याख्या आपको मूल अधिकार में भी मिलेगी, यानी फंडामेंटल राइट्स में भी मिलेगी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में भी या तत्वों में भी मिलेगी, और मूल कर्तव्य, इन सब में आपको मिलेगा। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है गाइस, हम सब पढ़ेंगे। लिखा है निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है। लिखा है मौलिक अधिकार, अभी हमने देखा फिलहाल, संविधान की प्रस्तावना, ओके, तो इसका आंसर ही हो गया संविधान की प्रस्तावना, तो इसमें आपको सब कुछ मिलेगा। भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय, तीन प्रकार के न्याय कौन कौन से हैं ये आप जानते हैं, ठीक है। तो अब लिखा है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ये हम तीनों पढ़ चुके, पता है हमें। सामाजिक न्याय से मतलब क्या, अब देखिए, अब इसका थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन कर दिया गया। तो सामाजिक न्याय से तात्पर्य है कि प्रत्येक नागरिक के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव के समान व्यवहार होना चाहिए। तो ये आपके लिए हो जाएगा सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय मतलब अगर सपोज कि एक, एक व्यक्ति क्या है आपका उच्च वर्ग से एक निम्न वर्ग से वर्ग से है, तो यहाँ पे क्या है गाइज आपका, ऐसा नहीं है कि इसको अलग तरीके के न्याय दिया जाए, इसको अलग, मतलब इसके साथ अलग भेदभाव, इसके साथ अलग भेद, अलग तरीके से व्यवहार किया जाए, तो ये सामाजिक न्याय में आ जाता है। जाति के आधार पे नहीं होना चाहिए, धर्म, लिंग, किसी भी आधार पे ये आदमी है ये औरत है तो अलग से आप हिसाब किताब रख रहे हैं दोनों का, ठीक है, तरीका अलग है आपका दोनों से बात करने का। इसमें लिखा है आर्थिक न्याय से तात्पर्य क्या है, आर्थिक आधार पर किसी के साथ भेदभाव ना हो, ठीक है। इसका मतलब ये, जैसे आर्थिक आधार पर आप ऐसे कह सकते हैं, एक फीमेल है मतलब एक आ, महिला है, एक पुरुष है, दोनों एक समान काम कर रहे हैं, राइट, एक समान काम कर रहे हैं, लेकिन जो इसको है ना आर्थिक आधार, मतलब आर्थिक आधार बोला यानी कि सैलरी की बात करते हैं, यानी वेतन की या मजदूरी की बात करें, तो इसको कम मिल रहा है उसी काम के लिए, लेकिन इसको ज़्यादा मिल रहा है। तो इसी तरह से और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं। राजनीतिक न्याय का अर्थ क्या है कि प्रत्येक नागरिक को समान राजनीतिक अधिकार दी जाए। अब आप ऐसे कर सकते हैं कि अगर आ, महिलाओं को और जो है पुरुषों को समान नागरिक सॉरी राजनीतिक अधिकार दिया जाए, वोट देना है तो बराबर माना जाए दोनों को, ठीक है, अगर इलेक्शन में खड़ा होना है तो बराबर माना जाए दोनों को, ठीक है, या फिर आ, यही सब गाइस और क्या। तो अब लिखा है भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है, तो कैसे उद्देशिका में है और राज्य के नीति निर्देशक तत्व, इन दोनों में आपका आर्थिक न्याय की बात कही गई है, ठीक है। आर्थिक न्याय कहीं पे भी आपका मूल अधिकार में नहीं है, मूल अधिकार में नहीं है, ठीक है, तो उपरोक्त में से किसी में नहीं, लेकिन हाँ गाइस इन दोनों में है और किस में नहीं फिलहाल, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, भारत के संविधान की उद्देशिका, आंसर ही देख लेते हैं। संविधान का भाग है किंतु उसके अन्य भाग से स्वतंत्र होकर इसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है, ठीक है। यानी अब यहाँ पे क्या लिखा है गाइस, कितनी बड़ी बड़ी व्याख्या है। लिखा है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद कब होता है आपका 1973 में होता है। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि भैया उद्देशिका संविधान का भाग है और बेरूबाड़ी यूनियन 1960 में उद्देशिका भारत के संविधान का भाग नहीं ऐसा कहा। मतलब को उलटते हुए जो केशवानंद भारती भाग, मतलब ये वाले में जो आपका कहा उसको क्या है उलट दिया और इसमें कह दिया कि भैया भाग है संविधान का, ठीक है। तो इस प्रकार यद्यपि उद्देशिका संविधान का भाग है तथा संविधान के अन्य भागों के निर्वचन में इसकी सहायता ली जा सकती है, किंतु संविधान के अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उद्देशिका का कोई विधिक प्रभाव नहीं है। मतलब आप उससे जुड़े हुए हैं, आप अलग से नहीं, हम स्वतंत्र नहीं है, ठीक है। लिखा है संविधान में दिया गया आमुख क्या न्याय न्यायालय में लागू नहीं होता है, ठीक है, महत्वपूर्ण है, उसकी उपयोगिता है, शासन करने के उद्देश्यों को क्या है, उल्लिखित करता है, संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है, ठीक है। तो गाइस इसका आंसर देखिए, चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। जी भी क्वेश्चन हो गया। तो इसमें लिखा है भारतीय संविधान में आमुख को ही उद्देशिका, मतलब उद्देशिका की बात चल रही है, तो लिखा है उद्देशिका संबंधी सभी चार कथन क्या है, सत्य है, परंतु किसी भी विकल्प में सभी कथन सम्मिलित नहीं है, तो कोई आंसर ही नहीं दिया। लिखा है अर्थात किसी भी विकल्प, ओके, तो इसलिए हम उस, ओके गाइस छोड़िए, इसमें कुछ नहीं लिखा है, इसमें आंसर है चारों, चारों सही है, मतलब न्यायालय में इसे लागू नहीं किया जा सकता, पहली चीज महत्वपूर्ण है और उसकी उपयोगिता भी है, बिल्कुल सही है। शासन करने के उद्देश्यों को उल्लिखित भी करता है ये, और संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लास्ट क्वेश्चन बचा है गाइस, उसके बाद खत्म। फिर लिखा है निम्न में से कौन सी है, क्या है, सामाजिक समानता संबंध संविधान में प्रत्याभूत है। क्या लिखा है यहाँ लिखा है संविधान के आर्टिकल 14 से 18 के तहत प्रदत्त समानता के अधिकार के विभिन्न प्रावधानों के तहत सामा, सामाजिक समानता प्रत्याभूत की गई है और संविधान की प्रस्तावना में भी सामाजिक न्याय प्राप्त करने की बात कही गई है। तो गाइस यहाँ पे क्या है ना, हमारा चैप्टर हो गया खत्म। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ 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 तीन बार प्लीज़ कहा है तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, ठीक है, एक ही बार में। तो गाइज़ मेरा जो चैनल है वो है hashtag U P P C S with Chauhan and for all government exam. तो गाइज़ आज जो है मेरे चैनल को पूरे के पूरे पाँच महीने हो गए हैं, ठीक है, एंड मेरा चैनल मोनेटाइज भी हो गया है गाइज़ आप लोगों की वजह से, मतलब हो तो कुछ दिन पहले ही गया था। तो गाइज़ इतनी जल्दी मोनेटाइज करवाने के लिए thank you, और जो भी है पाँच महीने कंप्लीट होने के लिए आ, पार्टी तो नहीं दी जा सकती। तो चलिए गाइज़ यहाँ पे वीडियो को करते हैं ओवर और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। चलिए बाय।